हेलो दोस्तों, आप देख रहे है लेटेस्ट वर्ल्ड न्यूज इन हिंदी, ये है भारत का सबसे महंगा मार्केट, प्रियंका और विराट भी हैं मुरीद, दिल्ली का खान मार्केट एक बार फिर सुर्खियों में है, कमर्शियल रियल एस्टेट कंसल्टेंट फर्म कुश् रिपोर्ट के मुताबिक, खान मार्केट भारत की पहली और दुनिया की 24 वी सबसे महंगी जगह है, इसके पहले 2016 की लिस्ट में खान मार्केट को 28 वां स्थान मिला था, रिपोर्ट की माने तो यहां दुकान का किराया 1250 रुपए प्रती वर्गफुट है, वहीं, एशिया प्रशान प्षेत्र की बात की जाए तो खान मार्केट इस मामले में 11 वे स्थान पर है, इसके अलावा गुर्ण गामग का D.L.F. गैलेरिया 19 वे और मुंबई का लिंकिंग रोड 20 वे स्थान पर है, खान मार्केट के बारे में एक दिल्चस्प बात तो यह है, कि इसका ना अपना पाकिस्तान से आई रिफ्यूजी के मार्केट के तोर पर की गई थी, यूशेप में बने इस मार्केट में 154 दुकाने और 74 फिल एट्स हैं, दुनिया के लगभग सभी बड़े ब्रेंद्स के शोरूम आपको यहां मिल जाएंगे, कहा जाता है कि यदि कोई अपना नया प्रोडक्त लॉंच करती है, तो वह सबसे पहले खान मार्केट में आता है, आम आदमी, नेता हो या सेलेब्स खान मार्केट में अकसर शोपिंग करने आते हैं, सोनिया, प्रियंका गांधी, क्रिकेटर विराट कोहली, हर्भजन सिंह, शाहरूर खान, अक्षे क तुमार समेत कई सलेब्स खान मार्केट में शोपिंग करने आ चुके हैं, बताया जाता है, कि विराट जब भी दिल्ली में होते हैं, तो अकसर खान मार्केट में आते हैं, यहां के टाउन हॉल रेस्टोरेंट की फोटोज वे अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर कर चु कि यहां कई दुकाने ऐसी हैं, जो पचास साल से ज्यादा पुरानी है, इनमें से एक किताबों की दुकान बहरी संस भी है, जो इंगलिश की किताबों के लिए जानी जाती है, खान मार्केट में कपड़ों के शोरूम और रेस्टोरेंट के अलावा बॉलीवूड शूटिं स्पोर्ट भी माना जाता है, यहां कई फिल्मों और टीवी सीरियल की शूटिंग हो चुकी है, खान मार्केट को पुनह विक्सित करने की भी बातें कही जाती रही है, समय के साथ यहां कार पार्किंग की भी समस्या बढ़ी है, हालांकि खान मार्केट को विक्सित करने के ल रही है